यह बनाना बहुत ही एजी है, सो लेट्स स्टार्ट, हमें चाहिए जुकिनी, ओयल, ब्रेड, चॉप्ट हरा धनिया, पनीर, चॉप्ट अनियन, ब्रेड क्रॉंट, गार्लिक, ओरिगेनो, ब्लाक प्रेड, स्टार्प, सॉल्ट, मैदा, सबसे पहले जुकिनी को कद्दू कस कर लेंगे, यह देखिए, उसके बाद पैन में थोड़ा सा ओयल डालेंगे, ओयल गरम होने के बाद गार्लिक डालेंगे, चॉप्ट अनियन अड़ करेंगे, और सौते कर लेंगे, जुकिनी अड़ करेंगे, और अच्छे से सौते कर लेंगे, सौल्ट अड़ करेंगे, या आप अपने टेस्ट के कोडिंग अड़ कीजिए, ब्लाक पैपर, ओरिगेनो, और जो मिर्च खाते हैं, वो मिर्च भी अड़ कर सकते हैं, मूस्पून मैदा अड़ करेंगे, और इससे अच्छे से भून लें, ताकि कच्छा टेस्ट ना आए, तब तक हम ब्रेड के स्लाइसिस करते हैं, हमें राउंड शेप में चाहिए, तो आप इस तरह से राउंड शेप में स्लाइसिस कर सकते हैं, जुकिनी रेड़ी होगे, अब इससे हम बाउल में निकाल लेंगे, अब इसमें आड करेंगे पनीर, हरा धनिया, ब्रेड क्रम्ट्स और इससे अच्छे से मिक्स कर लें, चाहिए, सौल्ट कम लगें, तो आप थोड़ा सा आड कर लिएँ, यह रेडी हो गया, अब हम इससे ब्रेड पे लगाएंगे, उससे पहले हम ब्रेड स्लाइसिस को सेخ लेंगे, ये देखी अच्छे से टोस्ट रेडी हो गया है अब हम ब्रेड पे लगाएंगे इस तरह से इसी तरह से हमने सारे स्लाइसेज रेडी कर दिये पैन में हलका ओयल लगाएंगे और गरम होने के बाद इस तरह से सारे स्लाइसेज रख देंगे यह देखिए रेडी हो गया है अब हम इसे अच्छे से प्रेजेंट करेंगे यह देखिए जुकिनी टोस्ट रेडी हो गया है वाउ